आपको एक बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर की तरफ लेकर चलते हैं जो है डाइवेस्टमेंट से जुड़ी हुई। नई दिल्ली से हमारे संवाददाता तरुण शर्मा इस वक्त हमारे साथ कार्यक्रम में हो रहे हैं शामिल, और तरुण के पास हैं एक एक करके तीन अपडेट्स डाइवेस्टमेंट के फ्रंट पर। सबसे पहले IDBI Bank, तरुण बताएं IDBI Bank के विनिवेश की रफ्तार कितनी तेज हुई है, कहां तक पहुंची है गाड़ी, क्या है अपडेट्स?
बिल्कुल, मैं बताना चाहूंगा कि IDBI Bank का जो disinvestment है वो अपने आखिरी पड़ाव पर है और कंपनीज का आइडेंटिफिकेशन हो चुका है। आरबीआई उसकी ड्यू डिलिजेंस का प्रोसेस कर रहा है। कई बड़े बड़े नाम इसमें हैं जिन्होंने इसमें आईडीबीआई के disinvestment में अप्लाई किया है। तो उम्मीद ये की जा रही है कि अगले 3 से 4 महीने में IDBI Bank का जो disinvestment है वो पूरा हो जाना चाहिए, क्योंकि नाम आ चुके हैं, आरबीआई का ड्यू डिलीजेंस हो गया है। तो इसके बाद जो फाइनेंशियल बिड्स हैं वो ओपन होंगी और उम्मीद ये है कि अगले 3 से 4 महीने में ये प्रोसेस को खत्म कर लिया जाएगा। और क्योंकि इस साल सरकार ये चाहती है, सरकार ने ऑलरेडी बहुत कम टारगेट रखा है, 50,000 करोड़ का टारगेट है disinvestment का, तो जिसमें आईडीबीआई एक प्रमुखता वाला बैंक है जिसका disinvestment होना है। प्रोसेस लास्ट ईयर स्टार्ट हो गया था, क्योंकि disinvestment एक बड़ी प्रक्रिया होती है, काफी पड़ाव में उनको पार करना होता है। तो इस वजह से अब उम्मीद ये है कि अगले 3 से 4 महीने में आईडीबीआई का जो disinvestment है वो पूरा हो जाएगा।
ओके, 3 से 4 महीने में आईडीबीआई का disinvestment पूरा होने की उम्मीद और कुछ बड़े और इंटरेस्टिंग नाम सामने आ रहे हैं जो इसके लिए बोलियां लगा सकते हैं। ये अपडेट इस वक्त IDBI Bank को लेकर आपके लिए। इसके अलावा शिपिंग कॉर्पोरेशन ये दूसरा डाइवेस्टमेंट कैंडिडेट है, यहाँ पर भी पूरी बाजार की नजर है। बताएं तरुण, वहां पर किस तरह के अपडेट्स हैं आपके पास?
मैं बताना चाहूंगा कि शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का डीमर्जर ऑलरेडी अप्रूव हो चुका है। अब पहला पड़ाव है कि उसकी लिस्टिंग होनी है। लिस्टिंग की उम्मीद ये कर रहे हैं कि या तो इस महीने के आखिर तक या मई के पहले हफ्ते में लिस्टिंग की जो नॉन कोर असेट्स की जो लिस्टिंग की प्रक्रिया है उसको पूरा कर लिया जाएगा। उस प्रक्रिया को पूरा करने के बाद फाइनेंशियल बिड्स ओपन किए जाएंगे। तो उम्मीद ये की जा रही है कि मई के आखिरी हफ्ते तक शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के जो फाइनेंशियल बिड्स हैं उनको ओपन किया जाएगा और इस साल के अंत तक उम्मीद ये कर सकते हैं कि शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का भी डाइवेस्टमेंट पूरी तरीके से हो जाए। लेकिन जो लिस्टिंग की जो बात है नॉन कोर एसेट्स की, वो मार्च के आखिरी हफ्ते या मई के पहले हफ्ते में करने की उम्मीद है। ये जो सोर्सेज हैं वो ये कंफर्म कर रहे हैं कि जल्द लिस्टिंग इसकी नॉन कोर एसेट्स की लिस्टिंग हो सकती है और इस लिस्टिंग की प्रक्रिया के बाद ही फाइनेंशियल बिड्स को ओपन किया जाएगा।
ओके, चलिए, तो ये भी आपके लिए एक बड़ा अपडेट है कि जल्दी लिस्टिंग की तैयारी है इस वक्त शिपिंग कॉर्पोरेशन के लिए। और इंटरेस्टिंग, मई के अंत तक बोलियां नहीं, यानी कि कितना बचा है आपका, 1.25 महीना, महीना 1.5 महीना बोले आने की भी तैयारी आपके लिए मई के अंत तक आती दिख रही है।
अरे वाह, हाँ, 1.5 महीना।
और तीसरा विनिवेश है वो है NMDC को लेकर। बताएं तरुण, वहां पर किस तरह के अपडेट्स हैं?
देखिए सर, NMDC का जो स्टील प्लांट है उसके लिए काफी अग्रेसिव बिडिंग हो सकती है और उम्मीद ये की जा रही है कि ये जो फाइनेंशियल बिड्स है उसको जल्दी खोला जाए और कई बड़ी कंपनियां इसमें इंटरेस्ट, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है। देश की बड़ी स्टील कंपनीज ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया है। टाटा स्टील को छोड़ के सभी कंपनीज, टाटा स्टील और पॉस्को को छोड़ के सभी स्टील कंपनीज ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया है। तो उम्मीद ये कर रहे हैं कि जल्द ही इसका भी फाइनेंशियल बिड्स को ओपन किया जाए और क्योंकि ये अब इस साल के सबसे बड़ा एसेट होगा जो डाइवेस्टमेंट के अंदर जाएगा, जिसकी प्रोसेस अभी तक चल रही है और एक अच्छा वैल्यूएशन यहाँ पर NMDC steel को मिलने की उम्मीद है। तो इस वजह से इसमें फाइनेंशियल बिड्स को भी जल्द खोलने की उम्मीद हो रही है। लेकिन ये जो सोर्सेज की तरफ से जो पता लग रहा है वो ये है कि इसमें इंटरेस्ट जो है वो काफी बड़ी बड़ी स्टील कंपनीज का इंटरेस्ट है और क्योंकि अभी ये प्लांट ऑपरेशनल 31 मार्च से होना था जो पार्शियली हुआ है, लेकिन अभी ये पूरी तरीके से अभी ऑपरेशनल नहीं हुआ है। जैसे ही ऑपरेशनल हो जाएगा इसकी वैल्यूएशन में और बढ़ोतरी होगी और उसके बाद इसकी फाइनेंशियल बिड्स को ओपन किया जाएगा।
तो यह है आपके लिए बड़े अपडेट्स आते हुए दिख रहे हैं और हमेशा की तरह इस बार भी हमारी टीम तैयार है पूरी तरह से डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड सारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचाने के लिए। तो तरुण ने आपको बताया किस तरह से IDBI bank, shipping corporation और NMDC steel के डाइवेस्टमेंट को लेकर बात आगे बढ़ती हुई दिख रही है। धन्यवाद तरुण। इन